नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे डिजिटल ई रुपीज़ के बारे में। 1 दिसंबर 2022 से डिजिटल ई रुपीज़ को लॉन्च किया गया था पायलट प्रोग्राम के तहत। CBDC यानी कि सेंट्रल बैंक digital currency, ये लगभग अभी सात से आठ बैंकों में आ चुका है। पायलट प्रोग्राम के तहत चलाया गया था। फर्स्ट बार फर्स्ट बार में चार बैंकों को दिया गया था, लेकिन अभी हालांकि सात से आठ बैंकों में ये आ चुका है। तो इनमें से कुछ बैंक मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि ICICI bank, Kotak Mahindra bank, IDFC first bank, Yes bank, bank of Baroda bank, HDFC bank, जो कि आप स्क्रीन पे भी देख देख सकते हैं। तो इन सारे बैंकों में आपको जो है digital currency का लेन देन के लिए official app Google Play Store पे मिल जाएगा, जिसको आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको मनी आप लोड कर पाएंगे और आप दूसरे कहीं पे भी डिजिटल e rupee का लेन देन कर पाएंगे। तो इनमें से मेरा भी एक किसी बैंक में अकाउंट है, HDFC bank में है। तो चलिए मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ कि अगर आपका इनमें से किसी भी बैंक में अकाउंट है तो उसका आप डिजिटल e rupee ऐप कैसे डाउनलोड करेंगे और कैसे उसका सेटअप करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पे आना है और ऊपर सर्च करना है e rupee. तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे बैंकों के e rupee मिल जाएगा, जैसे कि digital e rupee by ICICI bank, bank of Baroda का digital e rupee. तो मेरा जो बैंक है वो है HDFC bank में। तो चलिए हम यहाँ पे e rupee HDFC कर देते हैं। तो यहाँ पे HDFC type करेंगे और सर्च करेंगे। तो यहाँ पे देखिए HDFC bank का HDFC bank digital e rupee आ रहा है। इस पर आप टैप करेंगे, इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपल ओपन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ, यहाँ पे हम यहाँ पे इसको स्किप कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा एंटर, सिंपल आपको एंटर पे क्लिक करना है। यहाँ पे कॉलिंग के लिए आपको परमिशन देना है, एसएमएस के लिए परमिशन देना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का प्रोसेस होगा। जो भी आपके बैंक में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा वो आपके फ़ोन में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएगा, नीचे एक्सेप्ट का ऑप्शन आपको दिखेगा, सिंपल आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है, सिंपल आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए सिम वन है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना नंबर डालेंगे। नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे आ रहा है वेरीफाई सिम, तो इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट, तो यहाँ पे इसको चूज़ करेंगे। यहाँ पे आप टच करेंगे सिम पे तो कुछ इस तरह का ग्रीन कलर का घेरा बन जाएगा। उसके बाद आ जाएगा वेरीफाई सिम पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर वेरीफाइड सक्सेसफुली आ चुका है और यहाँ पे failure to send the SMS. तो यहाँ पे चलिए एक बार हम फिर से कर लेते हैं।
वेरीफाई, तो एक बार में नहीं हुआ। तो यहाँ पे आ रहा है pilot program is full, thanks for your interest. तो दोस्तों अभी जो है HDFC bank का जो ये प्रोग्राम है यानी कि डिजिटल ई रुपीस, तो अभी ये पायलट प्रोग्राम के तहत ही चलाया जा रहा है, जो कि यहाँ पे फुल हो चुका है और ये हर लोकेशंस पे अभी अवेलेबल नहीं है। मैं ये ये स्पेशली मुंबई और कुछ दिल्ली के लिए लोकेशंस के लिए अवेलेबल था। तो अभी जो है पायलट प्रोग्राम में फुल हो चुका है। अगर ये लाइव हो जाएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, फ़िलहाल ये अभी लाइव नहीं है। तो अगर आप मुंबई या फिर दिल्ली से वीडियो देख रहे हैं तो आप जो है पायलट प्रोग्राम में हिस्सा ले सकते हैं। अभी जो है नया नया कई सारे बैंकों में आया है, जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा बैंक में आया है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा बैंक में आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं कितनी बार भी कर लूँ यहाँ पे वही प्रॉब्लम आएगा। तो चलिए यहाँ पे मोबाइल नंबर हम फिल कर देते हैं एक बार फिर से, और उसके बाद वेरीफाई सिम पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आ रहा है pilot program is full, thanks for your interest. तो ये जब ये सभी बैंकों में लाइव हो जाएगा, सभी लोगों के लिए लाइव हो जाएगा, या फिर अलग-अलग जब सिटी के लिए लॉन्च होगा तो फिर ये काम करेगा। तो दोस्तों आगे मैं आपको कुछ करके नहीं दिखा सकता, बाकी आप जो है डेमो वीडियो बहुत सारा देख सकते हैं कि अगर किस तरह का काम करता है इसका जानकारी लेना है तो देख सक-, देख सकते हैं।